16 अगस्त शुक्रवार के दिन है पवित्रा एकादशी, जिसे putrada Ekadashi भी कहा जाता है, और सभी एकादशियाँ भगवान विष्णु को समर्पित होती हैं। बच्चों की जन्म कुंडली में शीघ्र विवाह योग बनाने के लिए गुरु और शुक्र दोनों का ही स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है, लड़का हो चाहे लड़की हो, तभी विवाह होता है अगर दोनों ही ये ग्रह सपोर्ट कर रहे हों तो। बता रही हूँ आपको कि किस प्रकार से आप इलायची का उपाय करेंगे तो बच्चों की जन्म कुंडली में गुरु और शुक्र दोनों ही स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारी हिम्मत और हौसला है। आपका शेयर दूसरों के जीवन में जब बदलाव लाता है, हो सकता है उनके जीवन में खुशियाँ आ जाएं, तो आपके जीवन में भी उसी वक्त सारे रास्ते खुल जाते हैं और सारे रास्ते बनना शुरू हो जाते हैं। ekadashi है शुक्रवार की, और शुक्रवार के दिन आप सुबह में जब आपके घर की पूजा आराधना करने बैठे हैं आपके पूजा घर में ही, तो एक काम करें कि एक पत्ता ले लें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, या तो आम का पत्ता हो या फिर पीपल का पत्ता ले लीजिए। आपके आसपास कहीं पीपल हो तो पीपल का पत्ता ले लीजिए, नहीं हो पीपल का पत्ता तो आप बरगद का पत्ता ले लीजिए, बरगद होगा आपके आसपास। बरगद का पत्ता ना हो तो केले के पेड़ लगे होते हैं कई बार आसपास, केले का पौधा होता है तो केले का पत्ता ले लीजिए। कोई भी पत्ता आपको ना मिले तो आप पान का पत्ता बाज़ार से मंगवा लीजिए। अब अगर इतना सब होने के बावजूद भी आपको अगर कोई पान का पत्ता भी आपके नहीं लाने वाला हो बाज़ार से, बाज़ार दूर हो, तो ऐसे में एक काम करें कि फिर एक पीला रुमाल ले लीजिए। पीला रुमाल या छोटा कोई कपड़ा पीला घर में पड़ा हुआ वो ले लीजिए। वो लेने के बाद आप अपने पूजा घर में बैठे और जैसा कि आपने शुरू में ही देख लिया कि दो इलायची ही चाहिए आपको, सिर्फ और सिर्फ दो इलायची चाहिए आपको। थोड़ा सा ले लीजिएगा, आधा चम्मच, आधा चम्मच से भी कम हो चाहे, हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को लेके थोड़ा सा पानी डाल के उसमें थोड़ा सा उसको गीला कर लें। अब बैठें भगवान के सामने, सबसे पहले एक दीपक प्रज्वलित करें और दीपक प्रज्वलित करने के बाद गणपति भगवान को याद करें। जो आप उपाय करने जा रहे हैं उसमें शीघ्र सफलता आपको मिले, रिजल्ट तुरंत मिले आपको इसका। इसके लिए प्रार्थना करने के बाद आप जो हल्दी थोड़ा सा गीली की है उसमें आप दोनों इलायची डाल दीजिए। इस हल्दी के पेस्ट में, यानी कि गीला जो आपके पास पाउडर हो गया है, इसमें हल्दी में दोनों इलायची डाल दें। दोनों इलायचियों को अच्छे से अपनी अंगुलियों से हल्दी लगा लीजिए और अब इन दोनों इलायची को, हल्दी वाली को, और एक सिक्का ले लीजिए, कोई कोई भी हो सकता है सिक्का, आ, कोई पाँच रुपये का, दस रुपये का, एक रुपये का, दो रुपये का, कोई भी सिक्का हो आपके पास, वो सिक्का एक ले लीजिए। और सबसे पहले आप याद करेंगे जिनको, वो होंगे श्री कृष्ण भगवान माँ राधिका।
पहले तो आप एक प्लेट ले लीजिए, उसमें ये रुमाल बिछा लीजिए या पत्ता रख लीजिए। अब इसके ऊपर सारी सामग्री रख लीजिए।
ये चीज़ें हाथ में लेके आप सबसे पहले इमेजिन करेंगे। अगर आपके सामने आपके पूजा घर में फ़ोटो है कृष्ण भगवान माँ राधिका की तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा आप मन ही मन उनका इमेजिन करें, कृष्ण भगवान और माँ राधिका का इमेजिन करके। और श्री कृष्णाय नमः, श्री कृष्णाय नमः, बहुत आसान सी बात है। ओम क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र है, श्री कृष्णाय नमः आप कह सकते हैं, आसान रहेगा। ये लगातार बोलते हुए, इमेजिन करते हुए उनका, और ये
चीज़ें हाथ में लिए लिए ही कृष्ण भगवान माँ राधिका से विनती प्रार्थना करें अपने शीघ्र विवाह की। माता पिता हों तो बच्चों के लिए उनका नाम लेकर कि जिस प्रकार से आपका मधुर संबंध बना हुआ है उसी प्रकार से बच्चों का भी योग्य सुंदर जीवन साथी मिले और उनका भी मधुर संबंध आपकी तरह ही बने।
इस प्रकार अच्छी तरह से विनती प्रार्थना करने के बाद आप दोनों इलायची को या तो पत्ते में लपेट लीजिए, और अगर कपड़े में रखे हुए हैं तो फिर कपड़े में इसको लपेट कर एक गांठ लगा लीजिए और एक पोटली की तरह इसको तैयार कर लीजिए।
अब इस पोटली को उठा लें। वहाँ से उठाने के बाद आपके आसपास कोई भी मंदिर हो, किसी प्रकार का भी कोई भी मंदिर हो, मैं किसी भी मंदिर का नाम नहीं लूँगी, हो सकता है मैं जो नाम लूँ वो फिर मंदिर आपके आसपास ना हो, कोई भी मंदिर हो उस मंदिर में चले जाएं और उसी इष्ट देव के सामने रखते हुए इस पोटली को आप अगर माता पिता कर रहे हो तो बच्चे का नाम पहले, अपने बच्चे का नाम, फिर सामने जो रिश्ता आ रहा है उस रिश्ते में जो बच्चा है उस बच्चे का नाम, दो नाम लेते हुए इस पोटली को वहाँ पर छोड़ दीजिए। और अगर बच्चे खुद हों तो पहले अपना खुद का नाम लें और फिर उसके साथ जो सामने रिश्ता उनको पसंद है उस लड़का या लड़की का नाम लेते हुए इस पोटली को वहाँ पर छोड़ दीजिए। हाथ जोड़ के नमस्कार करिए, आंखें बंद करके मन और श्रद्धा के साथ, पूरी भावना के साथ अपने विवाह की कामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करें। माता पिता बच्चों के लिए कर सकते हैं और बच्चे खुद के लिए कर सकते हैं। हल्दी और इलायची दोनों ही गुरु और शुक्र तुरंत स्ट्रॉन्ग करेंगे बच्चों की जन्म कुंडली। अब आप वापस घर चले आएँ। अब ये उपाय आपको तीन बार करना है, यानी कि एक बार तो
16 अगस्त को जो शुक्रवार रहेगा उस दिन कर लीजिए, उसके बाद से आगे दो शुक्रवार को और लगातार इसी प्रक्रिया से इसी प्रकार करना है। और मान लीजिए आप इस ekadashi को नहीं कर पाते हैं
तो आगे किसी भी ekadashi को शुरू करके तीन बार इस उपाय को कर लीजिए। जिस दिन करें उससे आगे लगातार दो बार और कर लें।
तुरंत बच्चों का विवाह योग बनेगा, शीघ्र बच्चों का विवाह होगा। जहाँ चाहते हैं जिसका नाम लेंगे उसी से ही जोड़ी बनेगी बच्चों की, वो ही रिश्ता पक्का होगा और वही विवाह होगा। कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें, आपकी मनोकामना तुरंत पूर्ण होगी। गुरु भगवान की कृपा बनेगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।